वीडियो में हम monoatomic ions को याद करने का इजी तरीका सीखेंगे ट्रिक्स और लॉजिक के साथ। इन आयंस को याद रखने के लिए हम मिनी mnemonics का इस्तेमाल करेंगे। साथ ही आपको valency भी याद हो जाएगी और इससे chemical formula लिखना भी आसान हो जाएगा। monoatomic ions दो तरह के होते हैं, कैटायन जो इलेक्ट्रॉन खोकर बनते हैं, anion जो इलेक्ट्रॉन पाकर बनते हैं। जैसे कि सोडियम एक इलेक्ट्रॉन खोता है और क्लोरीन उसे लेता है, जिससे बनता है सोडियम क्लोराइड। इसलिए सोडियम बनता है कैटायन और क्लोरीन बनता है anion. Magnesium दो electrons देता है Oxygen को और बनता है Magnesium ऑक्साइड। एल्यूमिनियम तीन electrons देता है नाइट्रोजन को, जिससे बनता है एल्यूमिनियम नाइट्राइड। ये सारे कंपाउंड्स monoatomic ions से बने होते हैं। अब इन आयंस को हम आसान मेमोरी वर्ड्स से ग्रुप करते हैं। SNACK ये सब फॉर्म करते हैं +1 आयंस। एस से सिल्वर, एन से सोडियम, सी से कॉपर, के से पोटेशियम। ये सारे एक इलेक्ट्रॉन इजीली दे देते हैं, मतलब valency है वन। जिंक वर्ड से हम याद रख सकते हैं जिंक, आयरन, कैल्शियम और कॉपर। अगर हम इसमें मैग्नीशियम भी जोड़ दें तो बनता है MAZINC। इन सारे आयंस का चार्ज होता है +2, यानी इनकी valency है टू। आप सोच रहे होंगे अभी तो हमने कॉपर को +1 ग्रुप में देखा था। हाँ, और आप बिल्कुल सही हो। आयरन और कॉपर थोड़े खास हैं, ये ऐसे मेटल्स हैं जो मल्टीपल वैलेंसीज दिखा सकते हैं, तो ये याद रखना बहुत जरूरी है। कॉपर हो सकता है +1 या +2 और आयरन हो सकता है +2 या +3। ए आई मतलब एल्यूमिनियम और आयरन दोनों +3 चार्ज दिखा सकते हैं। अब बात करते हैं कुछ कॉमन नेगेटिव आयंस की, जिनकी valency भी याद करना आसान है। CBI से chlorine, bromine, iodine same group में हैं और सबका चार्ज है –1। SO से सल्फर, Oxygen, ये सब -2 चार्ज वाले आयंस बनाते हैं। NP से नाइट्रोजन, फास्फोरस। NP से आप नो प्रॉब्लम भी याद रख सकते हैं, ताकि याद रहे कि नाइट्रोजन और फास्फोरस -3 चार्ज वाले आयन्स बनाते हैं। अब कुछ कंपाउंड्स देखते हैं जहां कैटायन और anion की valency बराबर नहीं होती। जैसे इस एग्जाम्पल में मैग्नीशियम की valency टू है और क्लोरीन की valency वन, इसलिए दो क्लोरीन मैग्नीशियम के साथ जुड़ते हैं और M G C L two बनाते हैं। इसी तरह एल्यूमिनियम तीन क्लोरीन एटम्स के साथ जुड़कर A L C L three बनाता है। Polyatomic ions को हम एक unit की तरह ट्रीट कर सकते हैं, जैसे Magnesium Sulfate के साथ कॉम्बाइन होकर Magnesium Sulfate बनाता है।
एक Quick Recap के लिए ये हैं वो मिनी mnemonics जो हमने यूज किए। SNACK +1 ions के लिए MAZINC +2, AI +3, CBI –1, SO –2 और NP –3 ions के लिए। अगर आपको ये हेल्पफुल लगा हो तो Like, Share और Subscribe करना ना भूलें ऐसे ही और tricks के लिए।